नमस्कार, वेलकम अभिनादर आस्ट्रो योगी की तरफ से आप सभी का बहुत बहुत स्वाकट है आईए जान लेते हैं क्या कहता है आज का राशी फर्द 14 मई दो हजार चौबिस पहली राशी मेश राशी प्रिय मेश राशी के जाह तक आप अपने काम में अधिक रूची ले सकते हैं आज जानो कर्राशी में चंद्रमा का कोचर आपको क्रियेटिव बनाएगा आप काम को अच्छे से कर पाएंगे आज आपके सामने कई अवसरास कते हैं आपका ज्यान आपको किसी भी समस्या से बचने में मदद कर सकता है जो आपको ब्रमित करती है आस्ट्रोयोंगी जियोतिशी तो पहल साड़े बारा बजे से सवा तीन बजे के बीच का समय आपके लिए दिन का सबसे भाकिशाली समय होने की सरहा देते हैं दिन के लिए सफेद रंग आपका शुख रंग करेगा आज आप अपने साथी को अपनी और अध्यधिक आकरशित पाएंगे इस आकरशन का आनन्द उठाकर आपस में बाटे आपका साथी इस प्यार के प्रदर्शन से सुख प्राप्त करेगा आज आप किसी सैमिनार या कोंफरेंस के अध्यक्षता करेंगे जिससे कि आपके करियर को बहुत लाब मिलेगा इसमें से किसी ना किसी से आपको आने वाले समय में लाब जरूर होगा आज का समय आपकी वित्तिय यूजड़नाओं को सही करने के लिए आदर्श है इस दिन किये जाने वाले सही निर्णे आपको लाब पहुचाएंगे लेकिन बिना सोचे समझे किये जाने वाले वित्तिय निर्णे आपको हानी पहुचा सकते हैं अपने प्रभाव का दुरुपयोग आज ना करें नहीं तो वित्ति और दुश्प्रभावों से घेर सकते हैं। कुछ नकारात्मक सोच आपकी मानसिक शांती को बिगार सकती है। इसलिए शांत रहें और तनाव कम करें। आप खुद को किसी नए कारिय में लगाएं ताकि ऐसी सोच आपके दिमाग में ना आए। अगर आपका दिमाग शांत नहीं है तो आप मन लगाकर कारिय नहीं कर सकते। परंतु शांत दिमाग से आपकी उर्जा शक्ती भी बढ़ती है। धैन्यवार। अब बात करते हैं व्रिशवराशी की, प्रिय व्रिशवराशी के जातक। आज चंद्रमा का कोचर करगराशी में है, जिसकी वज़े से आप कई गतिविदियों को लेकर खुद को व्यस्त महसूस कर सकते हैं। हो सकता है आज आज आपको सांस लेने की भी फुरसत ना मिले। लेकिन आज आपका दिन दुर भाग के नहीं, बलकि सौब भाग के लेकर आया है। हाला कि आज आज आपका दिन व्यस्त हो सकता है, परन्तु एकागरता के साथ सभी काम को खत्म करें। आज दिन के लिए आपका भागे शाली रंग हरा रहेगा। एक नए साथी के लिए आपके मन में रोमांटिक वचार उत्पन होंगे। आप यदि इस दोस्त को आगे ले जाना चाहते हैं तो घबराएंगे नहीं, क्योंकि ये समय रोमांटिक संबंदों के विकास के लिए उत्तम है। आज आप बहुत से लोगों से मिलेंगे। इसमें जरा भी हिचकना करें और सब से फ्रेम से मिलें। आज आप जो भी सम्मंद बनाएंगे, उनसे आपको कही रूप से लाभ हो सकेगा। आपके व्यापार में आने वाले कठिन समय से निपटने के लिए आपको सबसे पहले समय निकाल कर बैटना होगा, वह सही योजना बनानी होगी। इस विशे में चिंता ना करें, आपकी कुशलता वा गुडवत्ता के चलते, आप कठिन से कठिन समय से भी पार पालेंगे। समय पर सही निर्नाई लेने की आवशकता हैं। आप अपने स्वास्त की जादा चिंता करते हैं, जिसके कारण आपको लंबे समय में परिशानी हो सकती है। आपकी इच्छाएं आपको किसी बिमारी की तरफ ले जा सकती हैं। आप अपने स्वास्त का ध्यान रखें और सकारात्मक सोच बढाएं। उन्नती से आपको अच्छा स्वास्त भी मिलेगा। शुक्रिया। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशी की। प्रिय मिथुन राशी के जा तक करक राशी में चंद्रमा के प्रभाव के कारण सबसे अच्छा महसूस करने के मामले में यह आपके लिए एक चुनावती पूर्न समय हो सकता है। आप गुसेल वेवार दिखा सकते हैं। इसले आश्ट्रयोगी जियोतिशी स्थितियों को नियंत्रत करने और उस शांति का आनंद लेने के लिए भावनाओं के साथ कुछ आत्म नियंत्रन करने के लिए कहते हैं। कोई भी अग्रेसिव निर्णय लेने से पहले आपको ठीक से सोच लेना चाहिए। आश्ट्रयोगी जोतिश्यों का सुझाव है कि बेस्ट परणाम प्राप्त करने के लिए आप दुपहर साड़े तीन से शाम पांच बज़े के बीच कुछ भी महत्वपून शिट्यूल करें। आज के लिए आपका शुभ्रंग पीला रहेगा। आज प्रेम के शेक्तर में कुछ गलत फहमी उत्पन हो सकती है। इसे रोपने के लिए अपने मन की आवास को सुने। अपने मन की भावनाओं को खुल कर साथी के साथ बांटे। आज ऑफिस से बाहर निकल खर आपको लोगों से मिलना चाहिए। या फिर किसी सेमिनार में जाना चाहिए जिससे आपको नविंतम तक्नीक की जानकारी हासिल हो सके। अपने शेतर में आपको लोगों से अपने संबंद बनाने की कुशिश करनी चाहिए। लोगों से दिल खोल कर मिलें, तथा उनसे अपने बारे में चर्चा करने में ना हिचके जाएं। आज के दिन कई अच्छे वित्तिय अवसर आपके समक्ष होंगे, बैरहार उनका सही लाब उठाने के लिए आपको सही योजना व निर्नय का सहारा लेना होगा। ये योजना लंबे समय तक चलने वाले वित्तिय समय अवदी की योजना होनी चाहिए। अल्प अवदी की योजनाओं के निर्नय भी आपको लाब ही पहुचाएंगे, लेकिन इसके लिए आपको सही खोज वबारीक नजर अवर्शे रखनी होगी। आज आप थोड़ा गुस्से में रहेंगे और आलत से भी रहेंगा। खुद का अध्यायन करें और कमियों पर काबू बाएं। इससे दूसरे को भी परिशानी नहीं होगी, आप नकरात्मक सोच को खत्म करें और तनाव पर ध्यान दें। इससे आप फिर से नई उर्जाय के साथ काम कर पाएंगे। दूसरे भी आपके मूल की तारीफ करेंगे। शुक्रिया। अब बात कर लेते हैं करकराशी की। करकराशी के जातक आज आप अपनी विरोधी इच्छाओं को और जिम्मेदारियों के बीच थोड़ा सा संघर्ष महसूस कर सकते हैं। चंद्रमा करकराशी में इंगित कर रहा है। आपके द्वारा की गई कड़ी मेहनत का आपको वित्यलाब मिल सकता है। आपको इस बात का ध्यान रखने की आवश्रक्ता है कि आप विशेश रूप से अपने घरेलू मोर्चे पर किसी भी जिम्मेदारी या करतव्य की उपेक्षा ना करें। क्यूंकि फिर संतुलन बनाने की प्रक्रिया आपके लिए एक समस्या बन जाएगी। ये सब चीज चतुराई के साथ संभालें, सभी खुश रहेंगे। बहतर किस्मत पाने के लिए आज ही नीले रंग के वस्त्र पहने। आस्रोयोगी जियोतिशी का कहना है कि तो बहर तीन बजे से शाम छे बजे का समय आपके लिए भाग्यशाली साबित हो सकता है। आपके वह आपके साथी के बीच आप दिन चर्या चलती रहेगी। बोर्यत आप लोगों के रिलेशन्शिप में घर कर गई है। यदि आप घंटों काम कर रहे हैं घर पर आप समय नहीं दे पा रहे हैं तो थोड़ा सा समय आपको निकालना होगा। अगर आप अपनी नौकरी बदलने के बारे में सोच रहे हैं तो आज आपको थोड़ी परिशानी होगी। ध्यान रखें कि आप जितने मुझे पदबर होते हैं नौकरी बदलना आपके लिए उतना ही मुश्किल हो चाता है। साथ ही आपको नौकरी बदलने एक से पहले सभी अच्छी बुरी बातों पर एक बार फिर सिवचार कर लेना चाहिए। अगर अपने निश्य आपने करही लिये हैं कि आप ने तलाश शुरू कर दी हैं आपको नौकरी चेंज करनी हैं तो आज कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। आपको अपने आपको काबू में आज रखना चाहिए। आपको समवेधन शील जुडाव रखना चाहिए लोगों के साथ। बहुत एक वस्तूं के प्रती मुग का त्याग करें। अपना समय परिवार्व दोस्तों के साथ गुजारें। आज आपको कुछ तनाव हो सकता है। यह महत्वपूर्ण है कि आप पता लगाएं कि आपको अस्थाई तकलीफ है या स्थाई। आप वो कार्य करें जिसमें लाप मिले और प्रियर जनों के साथ समय बिताएं। अगर आप लंबे समय तक परिशान हैं तो किसी डॉक्टर स सलह अवश्य लें। शुक्रिया। और पुरुसकार पर अपनी नजर को बनाए रखें और अपनी चिंतित मन को शांत रखें। इससे आपको अपने लक्षों को प्राप्त करने में मदद मिलेगी। इस चितम परिणामों के लिए कुछ भी महत्वपूर्ण करना है तो शाम 4 बजे से 5 बजे के पीच में आश्रोयोगी जोतिशी सुझाव देते हैं कि आज के लिए लाल रंगाप का भागिशाली रंग साबित हो सकता है। आज आप सोचेंगे कि क्या कभी आप सच्चे साथी से मिलेंगे। घबराइए मत, अपने मित्रों के साथ बहार गूने जाएए, आप अपने अंदर एक सकारात्मक बदलाव वह उत्सा मैसूस करेंगी। अगर आपकी योजना है, तो आज आप कोई नई परियोजना शुर बहुते कवस्तों के प्रती मोह जागरित होगा, आपको जीवन में सर्वश्वेष्ट वस्तों में चाहिए, और आप जानते हैं कि इस राह पर चलने का कोई छोटा मार भी नहीं है, अपने जीवन को वित्तियरुप से संतुष्टी की राह पर ले जाएए और सुकून की त धन्यवाद परिवार या दोस्त किसी के भी साथ आपके रिलेशनशिप्स हो, इसलिए इसका पूरा फाइदा उठाएं और अपने रिष्टों को मस्बूत बनाएं उन लोगों से करीब होकर जो आपके घर पर हैं और आपके कार्यस्थल में हैं, आज के दिन का सबसे अनकूल समय सुब 10 से 11 का रहेगा, आज के लिए आपका भागेशाली रंग मरून रहेगा, आपके शर्मीले सुभाव के बावजूद आज रुमाइन्स के शेत्र में बहुत संभावना है, जिसकी और आप आकर्शित हैं, उसे अपनी भावनाओं के बारे में सभ्वेवशालीन धंग से बता पूरी मेहनत से काम करने की कोशिश करनी चाहिए, इस समय में आप अपने लंबे वद तुरंत करने वाले कामों की सूची बना सकते हैं, आज संभव है कि आपके द्वारा खरीदी गई, बहुत इक वस्तूओं को को नुकसान पहुँचे, इसलिए बहतर है कि आज नई खरी को टाल दिया जाए, आज अपनी वस्तूओं को साथ अतिरिक ध्यान पुर्वक पेश आए, जिस से संभवित हानी को टाला जा सके, आज खुद पर सयम रखें ताकि आपको परिशानी ना हो, तनाम से दूर रहें, अनिद्रा हो सकती है, जिसकी वज़े से स्वास्त पर असर पर सकता है, धन्यवाद. अपने संबंधों को मजबूत करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, एस्ट्रयोगी जोतिशियों के अनुसार, बेज आज आपका लखी कलर है, शाम साड़े पांच से साथ का समय आपके लिए शुप रहेगा, लवलाइफ के मामले में आज अपने साथी के साथ अचानक ही मिल सकता है, जिससे आपको आशर्य होगा, आगे बढ़कर इसे पकड़ लें क्योंकि इसके लिए समय शुप है, आपकी कारे शमता इस समय उंचाई के शिखर पर है, और इस समय आप जो भी करेंगे उससे आपको लाभी होगा, आपकी कई दिनों से अपनी वित् सकते हैं, यदि आज आज आप ये सोच रहे हैं कि किस तरीके से अपने व्यापारिक संस्थान की आय को बढ़ाया जाए, तब जल्दी इसके सुखत परिणाम आपको मिलेंगे, आज आज आपको कुछ तनाव रहेगा जिसका आपकी सेहत पर असर पड़ सकता है, इसे दूर करने के लिए आपको तनाव कम करना होगा, जब आप फिर से दिमाग में शांती बना लेंगे, तभी आपकी स्वास्थ से रिलेटिट परिशानियां दूर होगी, धन्यवार अब बात करते हैं व्रिशिक राशी के सितारे, तो प्रीय व्रिशिक राशी के जातक्र, चंद्रमा करक राशी में अपनी उपस्तिती दर्स करवारवा है, जिसकी वज़ा से आपका स्वभाव थोड़ा सा वाद विवाद का रूप ले सकता है, हाला कि आपको उन चीज़ो तो एक ऐसी स्थिती में पास सकते हैं जिसके जरीए आपका जीवन प्रभावित हो जिस तरह से आप चीजों को अपने पास चाहते हैं वो नहीं होगी इसलिए तयार रहें क्योंकि घटना आपके जीवन में कभी भी घटित हो सकती है आपके जीवन में नए नए अध्याय की शिरुवात हो सकती है परतु हर समस्या का समधान होता है इसलिए अपने लक्ष और सपनों को साकार करने का प्रयत्र करते रहें अगर आज आप कोई भी महत्वपून कारे करना चाहते हैं तो उसे दुपेर दो बजे से शाम चार बजे के बीच में करें यदि आप विवाहि से आपस के समंध बिगड सकते हैं यदि वाद विवाद हो गया है तो उसे सामान ने होने का समय दीचिए करियर के मामले में आज कोई नया व्यवसाय शुरू करने का विचार आपके मन में आ रहा है इसके लिए आज का दिन शुप है हाला कि नया व्यवसाय शुरू करने से संभावना है यदि आप अपनी प्रतीक्षा कर रहे हैं अथवा किसी नवीन व्यापारिक प्रस्ताव के पाने की उमीद कर रहे हैं तब आज इसके बीच आने वाली रुकावत हड़ जाएगी आपकी कड़ी मेहनत का फल आपको मिलने वाला है आज आप अपनी इच्छाओं पर काबू रखें आप छोटी बातों से परिशान होकर अपने लगन का स्तर गिरा देते हैं आप अपना आत्पविश्वास उंचा रखें क्यूंकि आपके पास नया कारे आएगा जिसे आप संभाल सकते हैं शुक्रिया आएए देख लेते हैं आज क्या है खाज धनुराशी वालों के लिए प्रिया धनुराशी के चातर पिछले कुछ दिन से जो आपके जीवन में हल्चल हो रही है उसके लिए आज आपको राहत मिलेगी आज का दिन शांती भरा होगा आस्रोयोगी जोतिश्यों का कहना है कि पिछले कुछ दिनों से आपके जीवन में थकान बहुत बढ़ गई है आप थोड़ा सुस्त महसूस कर रहे हैं इसे थोड़ा सा आराम करें और खुद से जुड़े रहने के लिए आज के दिन की छुट्टी ले लें क्योंकि घरेलू मूर्चे पर आपको इस समय एहम भूम कारे करना चाहते हैं तो दोपहर देड़ बज़े से धाई बज़े के बीच में करें भाग्यशाली समय रहेगा है आपके लिए आज आपके सम्मंद में तनाव रहेगा जिसका असर आपकी रोमांटिक जिंदगी पर पढ़ सकता है हर विशय पर साथी से बात करके वह अपन अपनी ताकत वर रुझान का विशलेशन करना चाहिए इससे आने वाले समय में आपको लाग होगा आज के दिन आपको नवीन व सकारात्मक वित्तिय विकास के संकेत मिलेंगे ये किसी प्रकार की पदोनती या वेतन वृति हो सकती है यदि आप अपना व्यवसाई भी चला करें क्योंकि तनाव आपको परिशान कर सकता है आप कुछ शांती के पल भी निकालें ताकि आप आराम कर सकें और दिमाग को शांती मिलें अगर आप आराम करेंगे तभी आप सभी कारें अच्छी तरह कर पाएंगे शुक्रिया आईए देख लेते हैं कि मकर राशी वालों के सितारे क्या कहते हैं प्रिय मकर राशी के चातक चंद्रमा आज करक राशी में है आज हाई पोजीशन्स पर बैठे लोगों से बात करने से आपको लाभ होगा इसका मतलब हो सकता है कि आपके ओफिस में सीनियर्स या हाई रैं का सुझाव है कि आप अपनी कागजी कारवाई को व्यवस्तित करना ना भूले और जितनी जल्दी हो सके चीजों को पूरा करें दूसरों की मदद करने की शमता को आज अपने सबसे बड़े फायदे के लिए इसलिए सीनियर्स से सलहा लें और निर्देश लेने के लिए त अपने परिवार से अपने प्रेमी के बारे में बात करने का आज उचित समय है यह समाचार विनम्रता पुर्वक उनकी भावनाओं को ध्यान में रख कर वह सभी पहलों उपर सोच विचार करने के बाद ही लें यदि आप फैशन के जगत से तालुक रखते हैं तब आज का दिन विशेश फलदाई है आज का दिन जन संपर्प में पीतेगा जिसमें लोगों से मिलना जुलना और सेमिनार वर्क्शॉप आदी में भाग लेना हो सकता है आज का दिन आपको सुनिश्यत रूप से उस प्राप्ति अत्वा पदोर्निती के अफसर देगा जिसके विशे को प्रभावित करने का है तो खुद को श्रेश्ट सिद्ध करने के लिए चल पढ़िए आप काल्पनिक वचारों को अपने लक्षियों के आगे ना आने दें आपको ये समझना होगा कि काल्पनिक वचार कभी सच नहीं होते ओवर्थिंकिंग ना करें अदर्वाइस आपक कुम्राशी के चातर आप कुछ गंभीर विचार करने के मूड में आज हो सकते हैं आपको अपने विवेक को सुधारने के लिए कुछ विचार करने का प्रयास करना चाहिए अभी खुद को पढ़ाई में लगाएं ये आपके बौधिक रूप से आपकी ग्रोथ का दिन है के के लिए आपका शुबरंग लाल रहेगा दिमाग के इस्तमाल का उप्युक्त समय सुभव पांच से छे का रहेगा आज अपने प्रेमी के साथ चुट्टी पर जाने के बारे में विचार करें प्रेमियों के लिए उपतर दिशा में प्रस्थान करना सबसे सही रहेगा यद कभी हमें लगता है कि हमारे ही सफलता का रास्ता जो है वो तेड़ा है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इंपॉसिबल है नई तक्नीक का पूरा लाग उठाने की कोशिश करें आज का दिन आपकी वित्तिय योजनाओं को सही गती देने वाला है अपनी नियमित आय के साथ ही आपको आज बोनस या अतिरिक्त आय के साधन की प्राप्ती की सूचना मिलेगी इन प्राप्तियों का आनंद लीजे क्योंकि ये आपकी कड़ी मैनत का ही प्रतिफल है आप खुद पर संयम बना के रखें ताकि आपको कोई शाररिक परिशानी ना हो खास कर तब जब आप दूसरों से अपनी परिशानी छुपाते हैं आज आप तनाव कम करें जिसका अच्छा असर आपके स्वास्ट पर देखने को मिलेगा शुक्रिया अब बात करते हैं आखरी राशी मीन राशी की तो प्रिय राशी के चाह तक करक राशी में चंद्रमा की स्थिती आज आपको प्रशंसा और पहचान दिलाने में मदद करेगी आज आज आप सबसे अधिक सफलता पाने का विकल्ब चुन सकते हैं हाला कि दिन भर की भाद दोड़ धरी गतिविधियों से आज आज आप ठक भी सकते हैं। अधिक सकारात्मा कूर्जा प्राप्त करने के लिए अपना खयाल रखें और अपने प्रियजनों के साथ अपने खाली समय का आनंद लें। उनसे बात करें और अपने तनाव का स्तर कम करने की कोशिश करें। आस्रोयोगी जोतिश्यों का मानना है कि चमकदार लाल रंग की कोई भी चीज आज आप पर पूरी तरह मेल खाएगी। यदि आपका कोई महत्वपूर्ण या आवश्रिक कार्य है तो उसे आप सुबह ग्यारा से बारा के बीच में कर लें। अपने साथी के साथ मौज मस्ती भरी यात्रा आप दोनों के संबंदों को अधिक गहराव भरोसिमन बना लेगी। या आप दोनों को जीवन का एक साथ आनन्द उठाने का मौका मिलेगा। रोज की परिशानियों को भुलाकर इस समय का हरशन यादकार बनाईए। कोई नई योजना शुरू करने की संभावना है। आज का दिन आपके लिए बहुत ही रुमान्चक रहेगा। अचानक किसी अपरिट्याशित स्तोत्र से कोई नई योजना या नया काम आपके मार्ग में आ सकता है। इससे आने वाले समय में आपको लाब जरूर होगा। आज का दिन आपको सुनिश्यत रूप से उस प्राप्ती अध्वा पदोनती के अफसर देगा जिसके विशे में आप लंबे समय से सोच रहे थे। आज अपनी गुणवत्ता का पूरा उपयोग कीजिए जिससे आपको लेकर किसी प्रकार की नकारात्मक बाते ना हो सके। ये समय सभी को प्रभावित करने का है। तो अपना श्रेष्ट सिर्थ करने के लिए चल पढ़िए। आपकी नकारात्मक सोच आपका स्वास्त खराप कर सकती है। इससे आप महसूस करेंगे कि ये आपको नुकसान पहुचाने के साथ साथ जीवन का आनंद लेने में भी कठिनाई महसूस करवा रहा है। आपको इन सबसे चुटकारा पाना होगा अगर आप अच्छा स्वास्त चाहते हैं। धन्यवाद। अब आप आस्ट्रोयोगी के लाइव सेशन पर भी फ्री कंसिल्टेशन ले सकते हैं। तो अभी डाउनलोड करें आस्ट्रोयोगी आप या लॉग इन करें आस्ट्रोयोगी.com कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार।